वक्त की जालिम हुकुमत शरीयत के कानून को बदल रही है और हमारे नोजवान टिक टॉक पर मुझरा कर रहे हैं जिस मजब में औरत के आवास तक का पर्दा है उस मजब की लर्कियां टिक टॉक पर नाच रही हैं हकीकत में कोई फरक नहीं है दोनों में वो कोठे पर नाचती है तुम टिक टॉक पर नाच रही हो उसे दस बीस गेर मर्द देखकर मज़ा लेते हैं और तुम्हें मूबाइल पर हजार गेर मर्द देखकर मज़ा ले रहे हैं उसे नाचने पर पेजे मिलते हैं तुम्हें कितने हिसे का पर्दा करूं और कितना हिसा खुला छोर दूं तो अबा ने जवाब दिया बेटी बदन के जितने हिसे पर जहनम की आग बरदाश कर सकती हो तो उतना हिसा खुला छोड़ दो वा जी वा और या हालत देखो दोस्तों टिक टॉक ये कयामत की निशानी में से एक निशानी है क्यूंकि अल्ला के नभी ने फरमाया है घर घर में नाच गाना होगा अफसोस आज वो ही हो रहा है बेटियां बेटे माँ बाप बाई बेन सब लगे हैं इस कयामत की निशानी को बढ़ावा देने अगर अपनी बेन बेटी को टिक टॉक पर मुझरा करते देखकर तुमारा दिल खुश होता है तो आप नमाज जनाजा पर लो क्यूंकि तुमारी गेरत मर चुकी है और दूसरी बात याद रखना मिट जाती है उस कौम की एहमियत जिसमें बेहयाई आम हो चुकी हो और जब निकार डीजे पर पढ़ाए जाएंगे तो नसलें टिक टॉक पर मुझरा करते हुए ही पैदा होंगी न अपसोस तो तब होता है मुझे कि टिक टॉक पर ज्यादा फेमस भी मुस्लिम ही है ना अपसोसे उन्हें अपने काम पर ना शर्मिंदिगी है गुजर रही है गुनाओं में ये कैसी जिन्दगी है दोस्तों मेरी आप सबसे रुक्वेस्ट है कि अपनी ओरतों को दीनदार बनाओ और दीन की मेनत में लगाओ वरना जिस दिन तुमारा जनादा उठेगा उस दिन तुमारे गर से तुमारे दीन का भी जनादा उठ जाएगा और अगर तुमने अपनी ओरतों को दीनदार बनाया तो तुमारा दीन नसलों तक जिन्दा रहेगा दोस्तों अगर आपके अंदर थोरी सी भी गेरत जिन्दा है तो इस वीडियो को इतना शेयर कर दो क्या पता आपके एक शेयर करने पर इस दुनिया में बदलाव आ जाए